करमित्रों आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि ए और एस नाम वाले जातकों की जोड़ी कैसी होती है और इनका बैवाहिक जीवन कैसा होता है ए नाम वाले जातकों की रासी मेश होती है और एस नाम वाले जातकों का रासी कुम्ब होता है दोस्तो एना मौलिजा तक बहुत ही आत्म निर्भर होते हैं और खुद पर बहुत जादे वरोसा रखने वाले होते हैं दोस्तो यह जादा बोलने की जगह जादा करने में विसेज ध्यान देते हैं दोस्तो इन्हें लोगों को सम्मानित करना बहुत ही अच्छी तरह से आता है लेकिन इनके ब्रिक्तित को यदि कोई ठेस महुचाता है तो यह उन्हें बिल्कुल ही माफ नहीं करते हैं दोस्तो प्रेम के प्रती इनका रुझान बहुत ही जादे होता है यह प्यार के मामले में बहुत ही जादे कुसल होते है ज़ि हम एस नामवालों के बारे में जाने तो के बिचार के बारे में जाने तो यह बहुत ही साकरात्मक सुभाव के होते हैं दोस्तो यह किसी भी कारियों को वो सो समझ के करते हैं और इनका मन पूझा पाठ में बहुत ही जादे होता है दोस्तों यह प्रेम और बेहवार की मामले में एक नंबर पर होते हैं एस नाम वाले जातक यदि किसी से एक बार लगाओ कर ले तो उन्हें कभी भी भूल नहीं पाते दोस्तों ए और एस नाम वालों की जूड़ी बहुत ही जादे धमाल मचाती है इन दोनों जोडियों के बारे में 34 सास्तर में यह बताया गया है कि यह दोनों जोडिय बहुत ही नंबर वन रहने वाली है दोस्तों यदि ए और एस नाम वाले जातकों का विवा हो रहा है और मन में किसी परकार का जिजक है तो वो अजिशक अपने मन से तुरंत ही निकाल दे क्योंकि इन दोनों जोडियों में बहुत ही जादे प्रेम और बहुत ही जादे लगा होता है यह दोनों जातक एक दूसरे के लिए बहुत ही परफिक्ट बैठते हैं दि आप इन जातकों से साधी करना चाहते हैं तो अपने मन में किसी परकार का संक्योच मत रखिये और तुरंत ही हा कर देजिए ए और एस नाम वाले जातकों का बैवाहिक जीवन खुसालियों से भरने वाला है और यह दोनों जोडि एक दूसरे के लिए बहुत लकिस सावित होने वाली है इन दोनों जोडियों को मिलने के बाद घर में बहुत ही जादे परकत होगा और घर परिबार बहुत उचायों तक जाएगा तो दोस्तों मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले और साथी साथ घंटे का बटन दबा दे ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहरे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और दोस्तों इसी के साथ साथ आप हमारे वीडियो को लाइक करना सेर करना और कमेंट बुक्स में अपना राय भेजना बिलकुल ना भूले नमसकार मित्रों धन्यवाद